हेलो दोस्तों, YASH Tv पर आप सभी का दिल से स्वागत है। आज का वीडियो ये Alligator Indicator पर होने वाला है। तो ये एक बहुत ही नया ऐसा इंडिकेटर है जो ट्रेंड एनालिसिस के लिए यूज़ किया जाता है और ये काफ़ी रेयर इंडिकेटर है, तो ये आपकी ट्रेडिंग को काफ़ी हद तक इम्प्रूव भी कर सकता है। तो वीडियो में बने रहिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा काम का होने वाला है। और पहले मैं आपको ये Alligator Indicator kaise use करते हैं ये भी मैं आपको सिखाऊंगा। तो दोस्तों शॉर्ट एंड सिंपल मैं आपको मैं Alligator Indicator समझा देता हूँ। एलिगेटर यानी मगरमच्छ होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये तीन लाइंस Alligator Indicator में होती है। तो ये क्या है बेसिकली, ये जो ब्लू लाइन है ये एलिगेटर की जॉज है यानी जबड़ा है। जो रेड लाइन है ये एलिगेटर की तीथ है यानी दांत है। एंड जो ग्रीन लाइन है, ग्रीन लाइन यानी एलिगेटर के लिप्स है यानी होठ है। तो ये तीनों लाइंस क्या होती है, जब भी एलिगेटर अपना मुंह ये ओपन करता है तो ये तीनों लाइंस अलग हो जाती है, दूर दूर हो जाती है और तभी हम कह सकते हैं कि मार्केट ये ट्रेंड में चल रहा है। अगर शेयर प्राइस ये तीनों लाइंस के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो हम ऐसा बोलते हैं कि मार्केट ये अप ट्रेंड में चल रहा है। और अगर ये जो शेयर प्राइस है ये तीनों लाइंस के नीचे है तो हम कहते हैं कि मार्केट ये डाउन ट्रेंड में चल रहा है। तो Alligator Indicator आपको ट्रेंड का अंदाजा दे देता है। और जब भी ये एलिगेटर की जो ये तीनों लाइंस है ये एक साथ होती है, बहुत ही अपने क्लोज होती है, क्लोज टू ईच अदर होती है, तभी हम ऐसा कहते हैं कि मार्केट ये रेंज बाउंड चल रहा है और मार्केट के पास कोई डायरेक्शन नहीं है। तो जब भी ये तीनों लाइंस है, जॉस, टीथ एंड लिप्स, ये जब भी एक क्लोज टू ईच अदर होती है तभी हम कहते हैं कि एलिगेटर ये सोया हुआ है और यहाँ पर मार्केट अपना डायरेक्शन पकड़ नहीं पा रहा। तो दोस्तों ये था Alligator Indicator का एकदम सिंपल सा एक्सप्लेनेशन। आशा करता हूँ आपको समझ गया होगा। बेसिक नॉलेज के लिए मैंने आपको बताया था और इसी के बेसिस पर आज हम एक strategy क्रिएट करने वाले हैं। तो हम एक बुलिश strategy क्रिएट करेंगे Alligator Indicator की मदद से। तो इसके लिए मैं सबसे पहले streak Platform पर चले जाता हूँ। ये streak का डैशबोर्ड है। यहाँ पर streak की बहुत सारी पहले से ही बनी बनाई Strategies है जो आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो और Alligator Indicator आज हम यूज़ करने वाले हैं और एक strategy क्रिएट करने वाले हैं। तो मैं फटाफट Strategies में चला जाता हूँ और यहाँ पर क्रिएट strategy पर क्लिक करूँगा। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि इससे पहले मैंने जितनी streak की वीडियोस बनाई है ये सारी Strategies की लिस्ट है और ये सारी Strategies भी आप यूज़ कर सकते हो बनी बनाई। तो क्रिएट strategy पर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पर लिख देता हूँ एलिगेटर। आप कुछ भी नाम दे सकते हो, आपकी मर्जी है। मैं एलिगेटर लिख के क्रिएट strategy पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर अभी हमें एवरी टाइम की तरह फटाफट स्टॉक्स के नाम भरने हैं, तो मैं फटाफट पहले स्टॉक्स के नाम डाल देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो मैंने स्टॉक्स के नाम ये फिल कर दिए है। ये Hindustan Unilever, HDFC Bank, Naukri, HDFC Life, Biocon, Petronet and Bajaj Holdings, ये सारे स्टॉक्स मैंने सिलेक्ट किए हैं। आ-, आपको चाहिए तो आप दूसरे स्टॉक्स भी सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैंने ये आपको एग्जांपल के लिए ये स्टॉक सिलेक्ट करके बताया है। चार्ट टाइप हमें कैंडल स्टिक रखना है एंड कैंडल इंटरवल हम रखेंगे 15 मिनट्स का एंड होल्डिंग टाइप हमारा रहेगा सीएनसी नॉर्मल, क्योंकि हमारे ट्रेड्स ये इंट्राडे से थोड़ा ज़्यादा चलेंगे। आगे क्वांटिटी मैं एज इट इज़ रखूँगा एंड मैक्सिमम अलोकेशन मैं यहाँ पर दे देता हूँ 25,000 का। तो 25,000 रुपीज़ से ज़्यादा एक भी रुपया किसी भी स्टॉक में नहीं लगेगा।
एंड पोजीशन साइजिंग टाइप हम कैपिटल बेस्ड रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने पच्चीस हज़ार का मैक्स एलोकेशन ये दे दिया है। अभी इसके बाद मैं नेक्स्ट कर दूंगा। यहाँ पर नेक्स्ट करते ही हमें यहाँ पर एक एंट्री कंडीशन लगानी है। तो सबसे पहले हमें Alligator Indicator यूज़ करना है। तो Alligator Indicator मैं पहले आपको बता देता हूँ हम क्या करने वाले हैं। बेसिकली हम क्या सिस्टम को बताएंगे कि स्टॉक प्राइस जो है ये जब भी ये तीनों इंडिकेटर्स के ऊपर जाता है, ये तीनों लाइंस के ऊपर जाता है, हमें बाय करना है। ये सिंपल सी सिंपल सा फंडा है। नेक्स्ट है यहाँ पर एंट्री कंडीशन। तो हमें बाय पोजीशन लेनी है या सेल पोजीशन लेनी है, ये हमें सिस्टम को बताना है। तो हम एक बुलिश strategy क्रिएट करने वाले हैं Alligator Indicator यूज़ करके। तो मैं सबसे पहले लिख देता हूँ एलिगेटर और एलिगेटर को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। सिग्नल के जगह पे मैं यहाँ पर लिख दूंगा लिप्स और इसे मैं डन कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं फटाफट पहले strategy भर लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको ये एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एंट्री कंडीशन में क्या लिखा है, Alligator Indicator के जो लिप्स है ये हायर देन होने चाहिए एलिगेटर के टीथ से। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ पहले, ये जो ग्रीन कलर की लिप्स वाली लाइन है ये हायर देन होनी चाहिए ये रेड वाली लाइन से, यानी टीथ से। एंड नेक्स्ट हमें क्या लिखना है, ये जो टीथ वाली लाइन है ये हायर देन होनी चाहिए जॉज से, यानी जबड़े से। तो ये भी मैं अभी सिस्टम में लिख देता हूँ। पहले हमें एंड की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर मैं जॉज की जगह पर लूँगा टीथ और इसे डन कर दूंगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पर लिखूंगा हायर देन, वापस Alligator Indicator का यूज़ करूंगा और अभी मैं यहाँ पर जॉज ले लूँगा और इसे डन कर दूंगा। कुछ चेंजेस नहीं करने, जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो वैसी की वैसी रखनी है। एंड लास्ट में हमें क्या लेना है, वापस मैं एंड लिखूंगा क्लोज प्राइस। क्लोज प्राइस हमें करंट जो क्लोज प्राइस है ये हायर देन चाहिए। हायर देन किससे होनी चाहिए, हायर देन ये तीनों जो लाइंस है उससे हायर देन होनी चाहिए। तो हायर देन मैं लिप्स ले लेता हूँ एलिगेटर और इधर मैं लिप्स कर दूंगा और इसे डन कर दूंगा। सो बेसिकली मैंने यहाँ पर सिस्टम को क्या कहा है, जब भी ये तीनों लाइंस के ऊपर स्टॉक प्राइस जाता है तभी हमें बाय करना है और यही सिंपल सी strategy है जो हमें यूज़ करनी है। तो यहाँ पर मैं entry time as it is रखूँगा और इसे नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। नेक्स्ट है हमारी एग्जिट कंडीशन। तो एग्जिट कंडीशन हमें डालनी है। स्टॉप लॉस मैं वन परसेंट का रखूँगा, टारगेट हमारा रहेगा पाँच परसेंट का एंड ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हमारा रहेगा वन परसेंट का। ये हमारी एग्जिट कंडीशन रहेगी और यहाँ पर मैं नेक्स्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर आपके सामने पूरी strategy आ जाएगी, आपके स्टॉक्स कितने हैं, बाद में आपने जो भी चीज़ें लगाई है वो आपको रिव्यू करना है, आपकी कंडीशन, एंट्री कंडीशन है, एग्जिट कंडीशन देख लेनी है। सब कुछ चेक करने के बाद सेव एंड बैक टेस्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड बैक टेस्ट पर क्लिक करते ही आपको back testing के रिजल्ट्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हिंदुस्तान यूनिलीवर अराउंड बाईस परसेंट का रिटर्न दे रहा है, बाद में H D F C bank around ten percent का दे रहा है, नौकरी डॉट कॉम sixteen point two percent और ऐसे सारे स्टॉक्स रिटर्न्स दे रहे हैं। तो जो स्टॉक्स में आपको रिटर्न्स अच्छे लग रहे हैं वहाँ पर आप ये strategy डिप्लॉय कर सकते हो। यहाँ पर क्यूमुलेटिव रिजल्ट्स भी आते हैं, तो इसके लिए मैं रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार। तो क्यूमुलेटिव रिजल्ट्स हम देख सकते हैं।
ये strategy के टोटल रिजल्ट जो है ये 12% आ रहे हैं। और ये दोस्तों मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, ये मैं केवल आपको डेमोन्स्ट्रेशन के लिए दिखा रहा हूँ, ये कोई प्रॉफिट मेकिंग strategy नहीं है। लेकिन अगर आपको Alligator Indicator use करना है तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हो। ये बस मैं Alligator Indicator use करने का आपको तरीका दिखा रहा हूँ। तो ये दोस्तों थी एकदम सिंपल सी strategy based on alligator indicator. आशा करता हूँ आपको ये जॉज, टीथ एंड लिप्स का जो ये सीन है वो समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। जो भी स्टॉक्स में आपको रिजल्ट्स अच्छे लग रहे हैं वहाँ पर आप सीधा डिप्लॉय ऑल पर क्लिक कर सकते हो। जो स्टॉक्स में आपको पैसे डालने हैं उसमें डाल सकते हो, जिसमें नहीं डालना है उसे आप डायरेक्टली अनटिक कर सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये Alligator Indicator काफ़ी नया है, इसे पहले हमें ट्राई आउट करना चाहिए, तो आप पहले पेपर ट्रेड भी कर सकते हो। तो आज हम पेपर ट्रेड करेंगे, हमेशा हम लाइव ट्रेड करते हैं, आज हम पेपर ट्रेड वाला भी ट्राई करके देखेंगे। Strategy साइकिल सेम रहेगा, इसमें चेंजेस कुछ नहीं करना है। सब कुछ चेक करने के बाद सीधा I accept the trading terms पर क्लिक करना है एंड आज हम पेपर ट्रेड करने वाले हैं, तो पेपर ट्रेड पर मैं क्लिक कर दूंगा। पेपर ट्रेड करते ही आपकी strategy जो है लाइव हो जाएगी। इस strategy में कोई पैसा इन्वॉल्व नहीं होगा एक्चुअली, बस आपके ट्रेड जो है, जो भी आपकी कंडीशन जब भी मैच होगी आपको ट्रेड्स के अलर्ट आ जाएंगे। तो दोस्तों ये थी एकदम सिंपल सी strategy. इस strategy को आप भी यूज़ कर सकते हो। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर क्लिक करते ही आपको इसका रिव्यू पेज मिल जाएगा। वहाँ से आप डायरेक्टली इस strategy को कॉपी कर सकते हो एंड अपने सिस्टम में यूज़ कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपको streak platform use करना है तो streak का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर क्लिक करके आप streak यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये Alligator Indicator समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपने YASH Tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके रखिए।